Welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ पनीर का ही एक रेसिपी जो हम बच्चों को सुबह टिफ़िन में दे सकते हैं और बहुत जल्दी भी बनता है। इसके लिए हम लोगों को कुछ वेजिटेबल्स लगेगा, जैसे कि गाजर ले लेते हैं, शिमला मिर्च ले लेते हैं। आप चाहें तो इसमें सोयाबीन्स मतलब सोया चंक्स भी दे सकते हैं, और या तो इसके साथ साथ अगर आप अंडा चाहें तो अंडा अंडा के जगह में अगर आपको चिकन भी देना है तो दे सकते हैं। ये बेस food आप चेंज कर सकते हैं अपने चॉइस के हिसाब से ही। अब हमने कढ़ाई बिठा देते हैं, कढ़ाई का होने देते हैं गरम। जैसे गरम हो जाए उसमें डाल दीजिए तेल। वाइट ऑयल ही यूज़ कीजिएगा, सरसों तेल में इसमें अच्छा नहीं लगता है। पहले गाजर डाल देते हैं क्योंकि गाजर सबसे हार्ड सब्जी है, इसको पकने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसको जैसे थोड़ा सा फ्राई मतलब 50% कुक हो जाएगा, उसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। तो पहले गाजर को डालते हुए अब इसको थोड़ा चला लेंगे। कुछ ही देर बाद देखिएगा गाजर का कलर थोड़ा बदलने लगा है। देखिए अभी पहले लाल जैसा रेडिश कलर का था, अभी थोड़ा ऑरेंज आने लगा, मतलब ये पक चुका है। तो अभी इसमें डाल देते हैं शिमला मिर्च। अभी देखिए सारे चीज़ों को हम फ्राई ज़रूर कर रहे हैं, गाजर को भी फ्राई किया है, लेकिन यहाँ पर गाजर को गलाना नहीं है। गाजर पक ज़रूर जाएगा लेकिन उसमें थोड़ा बहुत क्रिस्पीनेस रहेगा। तो यहाँ पर शिमला मिर्च भी जो हम करेंगे उसको भी गलाना नहीं है, उसको भी हल्का सा फ्राई करना है एक साथ, ताकि वो फ्राई भी हो जाए, कुक भी हो जाए, लेकिन क्रिस्पनेस थोड़ा रहना चाहिए, तभी चाइनीज़ food का मज़ा आता है। तो दोनों को अच्छी तरह से चला लेते हैं और कुछ देर कर लेते हैं फ्राई। हाँ, एक और बात, यहाँ पर आपको नमक अभी नहीं देना है पहले पहले, क्योंकि जैसे नमक देंगे सब्जी गलने लगेगा, पानी छोड़ने लगेगा, जैसे ही वो गलने लगेगा, तो नहीं देना है। तो अभी यहाँ पर डाल दे रहे हैं पनीर जो मैंने क्यूब करके रखा हुआ है। तो ऑप्शंस आपके पास है, आप पनीर के जगह soya chunks, chicken, boiled chicken fry किया हुआ, या तो ऑयल, सॉरी <laughs> ऑयल नहीं, अंडा फ्राई करके के भी दे सकते हैं। पनीर डालने के बाद मैंने सारे चीज़ें को फिर से दोबारा फ्राई कर लिया है। फ्राई अभी हम लोग का हो चुका है और ना अभी हम लोग को फ्राई करना है, बस इतना ही है। अब इसमें हम डालेंगे सॉस। पहले हमने डाला है शेजवान सॉस, तो यहाँ पर मैंने डाला है अंदाज़न टू टीस्पून, लार्ज टीस्पून डाला है। तो अभी इसको अच्छी तरह से कर देते हैं मिक्स। अगर आपको लगता है कि थोड़ा और ज़्यादा देना है तो आप दे सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर एक जुगाड़ लगाया है, जो कि अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो एकदम चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। इसमें थोड़ा आप नॉर्मल गेहूं का आटा ले लीजिए, उसमें सिंपल सा पानी डालिए, उसको मिला दीजिए, हल्का सा नमक दीजिए, मिक्स करके यहाँ पर डाल दीजिए। इसमें फ्लेवर का कोई चेंज नहीं होगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आपने कॉर्नफ्लावर के जगह गेहूं का आटा इस्तेमाल किया है। तो मैंने भी वही किया है। और यहाँ पर ग्रेवी आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा जैसे पतला पतला यहाँ पर ग्रेवी होगा तो पानी थोड़ा ज़्यादा दीजिएगा, थोड़ा थिक चाहिए तो पानी थोड़ा कम दीजिएगा। मैं यहाँ पर सूखा ही बना रही हूँ क्योंकि ये टिफ़िन में देना है, अगर थोड़ा पतला ढीला जैसा होगा तो लीक करेगा।
तो बस मैंने इतना ही दिया। अगर आप लोग को ज़्यादा बनाना है तो पानी थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिएगा। तो बन गया हम लोगों का पनीर का रेसिपी। तो अभी इसको और ज़्यादा चलाना नहीं है। यहाँ पर अगर आपको लग, लगे कि आपको मतलब मिर्ची ज़्यादा खाना, तीखा ज़्यादा ज़्यादा खाना है तो यहाँ पर चिली सॉस डाल सकते हैं। अगर चिली सॉस नहीं डालना है तो सिंपल सी हम लोग का जो चिली फ्लेक्स होता है, मतलब सूखी लाल मिर्च को कूट के रखा हो, वो भी दे सकते हैं। टेस्ट एग्जैक्टली सेम ही आएगा, कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा।
मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी मिलाया है क्योंकि ज़्यादा सूख गया था, क्योंकि थोड़ा सा ग्रेवी नहीं होने से एकदम सूखा सूखा लगेगा, काफ़ी सूख जाएगा। तो मैंने थोड़ा सा पानी दे दिया। तो अब पानी को थोड़ा सा बॉयल आने देते हैं। देखिए मेरा बॉयल आ भी चुका है क्योंकि मैंने गर्म पानी डाला हुआ था। तो बस बन गया हम लोगों का पनीर का रेसिपी। और अभी ऊपर से हम थोड़ा सा यहाँ पर शक्कर डाल देते हैं। शक्कर डालने से क्योंकि हम लोग का जो शेज़वान सॉस है उसका जो एक खट्टापन है वो इस थो, थोड़ा सा शक्कर डालने से वो बैलेंस हो जाता है। और अगर नमक कम हो तो अभी टेस्ट करके नमक भी दे दीजिएगा, क्योंकि इसके बाद नमक मिलाने का चांस आपको नहीं मिलेगा। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से कर देते हैं मिक्स। सब चीज़ों को अच्छी तरह से चला लेंगे और थोड़ा सा बॉयल आने देंगे। तो बस हम लोग को बन गया रेसिपी। अभी इसे कर देते हैं सर्व। इसे खा सकते हैं गर्मा गर्म पराठा, रोटी, लच्छा पराठा, नान, किसी भी चीज़ से। और ये राइस से भी काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब वेज राइस, चाइनीज़ food है, वेज राइस, वाइट राइस, किसी से भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो बन गया हम लोग का शेज़वान पनीर। आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा। और हाँ, जो फ्रेंड्स हम लोग के चैनल को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक एंड subscribe कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलते हैं नए एक ब्लॉग में। Till then bye bye and take care.